ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो Capricorn यानी कि मकर के लिए अत्यंत विशेष है, क्योंकि यह वीडियो है आने वाले सप्ताह यानी कि 30 सितंबर से 6 October 2024 के saptahik rashifal के बारे में। कैसा रहेगा आने वाला सप्ताह मकर के लिए। जो मेरा saptahik rashifal होता है वो प्रमुखतः चंद्रमा और उनकी गति पर आधारित होता है। चंद्रमा एक ऐसे ग्रह हैं जो बहुत तेज़ भागते हैं और आ, उनका प्रभाव व्यक्ति के मन पर बहुत होता है। चंद्रमा मन के कारक होते हैं। डे टू डे एक्टिविटीज़ पर भी प्रभाव चंद्रमा का बहुत होता है, क्योंकि जिस भी भाव में जाते हैं उसको एक्टिवेट कर देते हैं। इसीलिए थ्रू आउट द वीक आप आप भी देखें, हमारा जो एक स्वभाव होता है, मूड होता है, through out the week change होते रहता है। उसके पीछे चंद्रमा ही एक कारण होते हैं, चंद्रमा ही एक कारक होते हैं और इन सब का क्या प्रभाव आपके जीवन पर पड़ सकता है, यही विवेचना मैं saptahik rashifal में करने का प्रयास करता हूँ। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि मकर है, दोनों ही गाइडेंस के लिए अवश्य इस राशिफल को देख सकते हैं। व्यक्तिगत तौर पे मेरा मानना है कि लग्न राशि देखेंगे तो अच्छा है, नहीं पता तो चंद्र राशि से देख सकते हैं या जहाँ से आपको ज़्यादा सूट करता है वहाँ से देख सकते हैं। टेक्निकली बस अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते। शुरू करते हैं। चंद्रमा आपके अष्टम भाव में रहेंगे तीस तारीख को और एक October शाम के चार बजे तक उनका प्रवास वहीं पर रहेगा। चंद्रमा का अष्टम भाव में बैठना एक प्रकार से बहुत अच्छा नहीं माना जाता। अनिश्चितता तो रहेगी। दूसरा यहाँ पे क्या है कि अष्टम के चंद्रमा है और ये विषदोष युक्त भी हैं और फिर ये चंद्रमा ग्रहण की तरफ अप्रोच कर रहे हैं, इसलिए हफ्ते का शुरुआती भाग मानसिक तौर पर थोड़ा सा नेगेटिव तो नहीं कहूँगा, लेकिन बहुत संवेदनशील रहेगा। गलतियाँ हो सकती हैं, धोखा मिल सकता है, गड़बड़ हो सकती है मानसिक स्तर पर, एंग्जाइटी बहुत रहेगी और मूड स्विंग्स बहुत होंगे। अच्छी चीज़ है कि गुरु से केंद्र में है तो गजकेसरी योग बन गया, वहाँ से अवश्य एक सकारात्मकता आती ही है। लेकिन शनि का प्रभाव ग्रहण की तरफ और अष्टम भाव में चंद्रमा का होना, ये सारी ही चीज़ें संवेदनशीलता की परिकाष्ठता है, यानी कि वो एकदम ऊपर तक आपकी संवेदनशीलता को, एंग्जाइटी को लेके जा सकती है। तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा अवश्य, क्योंकि शनि लग्नेश है, धन स्थान में बैठे हैं, चंद्रमा को देख रहे हैं जो सप्तमेश है, बिजनेस में लाभ हो सकता है, पैसा आ सकता है, लेकिन मानसिक स्तर तो काफ़ी प्रभाव उस पर नकारात्मक दिख रहा है। नवांश कुंडली बता रही है कि अपने सेंसेस पर, अपने ऊपर बहुत नियंत्रण रखना पड़ेगा। दशमांश कुंडली कार्यक्षेत्र में सब अच्छा है, पैसा बढ़ सकता है, लेकिन फोकस पर ध्यान देना है। बिजनेस, बिजनेस में अच्छा है, बिजनेस में कुछ बहुत ज़्यादा नेगेटिव नहीं दिख रहा, बस शांत रहिएगा। लव लाइफ, एक सकारात्मकता लानी पड़ेगी आपको अपने तरफ से। परिस्थितियां ज़रूरी नहीं कि अच्छी ही हों, कभी-कभी परिस्थितियां बनानी भी पड़ती हैं और ये वही टाइम है। वैवाहिक जीवन में झगड़े हो सकते हैं, टॉलरेट नहीं कर पाएंगे एक दूसरे को, छोटी-छोटी बातों पर झगड़े हो सकते हैं। स्टूडेंट्स अच्छा है, स्टूडेंट्स के लिए इतना बुरा नहीं दिख रहा, बस यह है कि थोड़ा बड़ा सोचिए। अभी आपने अपने आप को बहुत सीमित कर लिया है। सेहत के अनुसार इन्फेक्शन, दांतों के रोग, नसों के रोग, आंखों के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में छठा घर बनी है, मानसिक वेदनाएं तो रहने वाली हैं हफ्ते के शुरुआती भाग। चंद्रमा आपके नवम भाव में आ जाएंगे कन्या में, ये होगा एक अक्टूबर सुबह के सॉरी शाम के चार बजे और चार अक्टूबर सुबह के पाँच तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का नवम भाव में आना वैसे तो अच्छा होता है, लेकिन यहाँ पर देखिए बहुत कुछ हो रहा है। यहाँ पर चंद्रमा सूर्य साथ में है तो अमावस्या दोष, चंद्रमा केतु साथ में है तो ग्रहण दोष, चंद्रमा बुध साथ में है तो ये चंद्रमा को कंफ्यूज करता है, और ये सब सूर्य ग्रहण के समय पे हो रहा है। अब अच्छा क्या हो सकता है कि नवम भाव में है तो भाग्य अचानक से आपके रुके हुए काम बना सकता है, नो डाउट। लेकिन क्योंकि सप्तम के स्वामी है चंद्रमा, जो बैलेंस देता है जीवन में, उनका ग्रहण युक्त होना और इतने सारे दोष युक्त होना, यानी कि जीवन का बैलेंस खराब हो जाएगा। अचानक से बहुत कुछ घटित होना शुरू हो जाएगा, परिस्थितियां बदल सकती हैं जो आप हैंडल नहीं कर पाएंगे मानसिक तौर पर और इवन फिजिकली। तो एक बैलेंस की कमी हफ्ते के अंतिम मध्य भाग में दिख रही है। ग्रहण के कारण अनिश्चितता आती ही है। यहाँ पे जो लोग जॉब करते हैं बॉसेस से बहुत बड़े झगड़े हो सकते हैं और आपके पिताजी की सेहत के लिए अच्छा नहीं है, और पिता पुत्री या पिता पुत्री संबंध या अपने से बड़ों से संबंध के लिए भी अच्छा नहीं है। लेकिन क्योंकि भाग्य स्थान इतना एक्टिवेटेड है, मंगल की दृष्टि भी है, गुरु की दृष्टि भी है, और यहाँ से सारे ग्रह मिलकर ये चौथे सॉरी तीसरे घर को देख रहे हैं, तो हिम्मत भी रहेगी कुछ बदलने की और भाग्य का भी साथ मिलेगा। बस यह है कि जो जो ये ग्रहण का शुरुआती टाइम होगा, जैसे दो अक्टूबर को ग्रहण है, तो वो समय या वो दिन काफ़ी अनिश्चितता लेकर आएगा। उसके बाद उस अनिश्चितता से भी आपको कुछ ना कुछ बेहतर प्राप्त हो सकता है। नवांश कुंडली बता रही है कि अपने ऊपर कंट्रोल बहुत रखना पड़ेगा और ज़्यादा आकर्षित किसी चीज़ के प्रति मत होइएगा। दशमांश कुंडली कार्यक्षेत्र में झगड़े हो सकते हैं बॉसेस के साथ या कलीग से भी। बिजनेस बिजनेस में कुछ अलग करने का टाइम है अगर आगे बढ़ना है तो। लव लाइफ में ज़्यादा ओवर प्रोटेक्ट प्रोटेक्टिव मत बनिएगा, ओवर कंट्रोलिंग मत बनिएगा। वैवाहिक जीवन ठीक है, कॉन्शियसली अपने लाइफ पार्टनर के बारे में और समझने का प्रयास कीजिएगा, मदद मिलेगी। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा है, भाग्य का साथ मिलेगा। सेहत की जहाँ तक बात है, जोड़ों का दर्द, गले के रोग और आंखों के रोग। सर्वाष्टक में आपका छठा भाव अत्यंत बली है। ये बता रहा है कि लीगल कार्य पूर्ण हो सकते हैं, लेकिन ओवरऑल बस एक ही प्रॉब्लम है कि आप मानसिक चिंताओं से इतने घिरे रहेंगे ना कि समझ नहीं आएगा कि इस टाइम पे चल क्या रहा है। तभी मैंने कहा ना बैलेंस की कमी यहाँ पर रहेगी। चार अक्टूबर सुबह के पाँच बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके दसवें घर में, तुला में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। ये आपका हफ्ते का सबसे अच्छा टाइम रहेगा। यहाँ पे एक शुभता दिख रही है, संपन्नता दिख रही है, जीवन अच्छा चलेगा। अब यहाँ पे चंद्रमा आपके योग कारक के साथ बैठ गया, यानी कि शुक्र के साथ, ये और भी अच्छा है। और चंद्रमा खुद केंद्र के स्वामी, तो ये राजयोग बन रहे हैं दो प्रकार के। और क्योंकि ये अष्टम के भाव से यहाँ से निकल गए आपके ग्रहण से, तो फिर यहाँ पे एक सकारात्मकता आनी शुरू हो जाएगी। केंद्र भाव में है, खुद केंद्र के स्वामी है, राजयोग बना रहे हैं, शुक्र के साथ बैठे हैं जो मालव्य पंच महापुरुष योग बना रहे हैं। करियर हो, बिजनेस हो, फैमिली, अब यहाँ से मिलकर दो चौथे घर को देखेंगे, फैमिली लाइफ भी बेटर होगी, पर्सनल लाइफ, इमोशनल लाइफ, हर चीज़ में शुभता दिख रही है। तो इस समय आपका बहुत अच्छा रहेगा, बहुत संपन्नता पूर्ण वाला ये समय आपका दिख रहा है। ये ऐसा समय है जब आपको कुछ अच्छा और ड्रास्टिक डिफरेंस देखेंगे आप, कॉन्ट्रास्टिंग डिफरेंस देखेंगे आप ग्रहण के, यानी कि चार तारीख से पहले और उसके बाद में। एक उससे पहले अनिश्चितता बहुत रहेगी और चार तारीख के बाद मन शांत हो जाएगा, खुशियाँ आएंगी, भौतिक सुख और आध्यात्मिक सुख और मानसिक सुख, हर चीज़ की प्राप्ति यहाँ पर होगी। वाहन आदि खरीदना है, गाड़ी खरीदनी है, टाइम अच्छा है। नवरात्रे स्टार्ट हो चुके होंगे, तो जो लोग रोक कर बैठे हुए हैं अपने आप को कि भाई नवरात्रों में लेंगे, तो उनके लिए भी अच्छा टाइम ये दिख रहा है। तो ओवरऑल शुभता है, अवश्य आपको बहुत कुछ अच्छा प्राप्त होगा। नवांश कुंडली बता, हाँ एक चीज़ है, गुरु से छठे में है तो शकट योग बन गया, कुछ महत्वपूर्ण कार्य अटक सकते हैं। नवांश कुंडली बता रही है कि भाग्य का साथ मिलेगा, बुद्धिमत्ता अच्छी रहेगी, माइंड क्लियर रहेगा। दशमांश कुंडली कार्य क्षेत्र में प्रमोशन के योग है और कुछ अच्छा क्रिएटिव करने के योग है। बिजनेस बहुत शुभ समय है, कुछ नया करने को तो मिलेगा ही, कुछ काम अटक गया था, पैसा अटक गया था, वो भी वापस आ सकता है, कुछ नुकसान हो गया था, भरपाई हो सकती है। लव लाइफ बहुत अच्छा समय है, लेकिन थोड़ी सी सत्यता लानी पड़ेगी। ऐसा लग रहा है बहुत चीज़ें प्रिटेंड कर रहे हैं, दोनों ही साइड से हो रहा है, इसको ठीक कीजिएगा। वैवाहिक जीवन में सब ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम जो होगी वो दूसरों के कारण होगी। इन लॉस, स्पेशली इन लॉस के कारण, दोस्तों के कारण या बाहरी परिस्थितियों के कारण, बाहरी लोगों के कारण दिक्कत होगी। स्टूडेंट्स, आपको थोड़ा सा गाइडेंस की आवश्यकता है, केवल पढ़ाई में ही नहीं कहूँगा, उसमें भी, लेकिन अपने बाकी जीवन में भी, क्योंकि कभी-कभी जब हम यंग होते हैं तो हमारा पर्सपेक्टिव उतना बड़ा नहीं होता जितने जो लोग मैच्योर होते हैं, एक्सपीरियंस होते हैं, उतना उनका होता है। तो ये वो टाइम है जब किसी बड़े व्यक्ति से बातचीत कीजिएगा, डिस्कशन कीजिएगा, कई चीज़ें क्लियर हो सकती हैं। सेहत के अनुसार लोअर बॉडी में दर्द, लोअर बैक में दर्द, हार्मोनल प्रॉब्लम, कफ रोग, सर्वाष्टक आपका आ, सप्तम भाव वाली है। बिजनेस वालों के लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। उपाय के स्वरूप में शनि चालीसा का और हनुमान चालीसा दो दो बार पाठ कीजिएगा। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।